साला लगता है काम को सीरियस लेना पड़ेगा यार। थोड़ा सा लेट किया हो जाओ। आजकल बड़े बड़े क्रिएटर भी एकदम फटाक से डालते। So welcome back to my channel. मैंने देखा है bhediya का ट्रेलर और इस ट्रेलर को देखने के बाद में एग्जैक्टली मुझे कैसा फील हुआ और इस मूवी से कितनी एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए इसी बारे में बात करूंगा। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और सबसे पहले बात करते हैं स्टार कास्ट के बारे में। स्टार कास्ट आपको काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेंगे और इससे पहले जो है इन लोगों ने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है अपने कई चुने हुए मूवी में। हाँ, चुने हुए मूवी में कह रहा हूँ, जैसे कि कृति सैनन मिमी में एकदम जबरदस्त काम किया था उन्होंने। इसके अलावा भी उन्होंने काम किया है, लेकिन सबसे ज्यादा याद में रहने वाला अगर कोई परफॉर्मेंस रहेगा तो वो as a Mimi in Mimi movie. वहीं varun dhawan ने अपना एक बेस्ट परफॉर्मेंस दिया था जिस फिल्म को मतलब किसी ने भी नहीं पूछा, और वो फिल्म थी अक्टूबर। कोई मत कहना कि कलंक में उसने अच्छा काम किया था। और इसके अलावा जो है हमारा हथौड़ा त्यागी, जो कि भाई एक तरह के कास्टिंग डायरेक्टर थे, लेकिन उन्होंने हथौड़ा त्यागी के कैरेक्टर से अपना नाम एकदम सा एकदम सा आइकॉनिक बना दिया उस कैरेक्टर को। और डोबरियाल सर को कैसे भूल सकते हैं, दीपक डोबरियाल, मतलब समझ रहे हो, उनका परफॉर्मेंस अगर किसी मूवी में एज अ कॉमिक कैरेक्टर है तो भाई उनका तो कोई जवाब ही नहीं। तो ये है स्टार कास्ट, इनके बारे में बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले बात करता हूं कि ट्रेलर में एग्जैक्टली क्या दिखाया गया है। कहानी में दिखाया जा रहा है कि varun dhawan को किसी bhediya ने काट लिया है और उसके काटने के बाद से उसके ऊपर में bhediya वाला इफेक्ट आना शुरू हो चुका है। It's just like a Spiderman का स्पाइडर काटने से होता है, बिल्कुल वैसे ही। पता नहीं कमेंट सेक्शन पे जाकर के स्पाइडरमैन के फैन लोग कितनी सारी गालियां देंगे, क्योंकि सुपर हीरो में आफ्टर शक्तिमान मैं स्पाइडरमैन का ही फैन हूं, उससे ज्यादा किसी को नहीं मानता मैं। Okay, back to the topic. तो भाई कहानी में दिखाया जा रहा है कि varun dhawan के साथ में दो कैरेक्टर एनी टाइम रहते हैं, कृति सैनन और अभिषेक। अभिषेक भाई का जो कैरेक्टर दिखाया जा रहा है वो एक बेस्ट फ्रेंड का दिखाया जा रहा है और उनके मुंह से जितने भी डायलॉग्स निकले हैं भाई लिटरली बहुत ही ज्यादा फनी था। और दीपक डोबरियाल ने जिस तरह से कहा कि इच्छाधारी होने का लाइसेंस क्या सिर्फ सांप को होता है, इस बार जो है bhediya भी इच्छाधारी है। अब यहाँ पे एक चीज ये भी दिखाया जा रहा है कि varun dhawan खुद ही रियलाइज नहीं कर पा रहा है कि वो bhediya बन चुका है। उसको लग रहा है कि वो bhediya बनने वाला है, वो इंसान को खाना शुरू कर देगा अगर उसका इलाज नहीं करवाया गया तो। लेकिन स्टोरी में दिखाया जा रहा है कि वो bhediya बन चुका है और उसको खुद ही एहसास नहीं है इस चीज का। सो इस मूवी का जो फील है, इस मूवी का जो कॉन्सेप्ट है, मुझे अपने बचपन की याद आ गई। बचपन में मैंने एक मूवी देखी थी वेयरवुल्फ, और उसका जो है पूरा एसेंस दिमाग में अभी भी है। बस इस मूवी में फर्क यह है कि ये सारा कहानी जो है आपको कॉमेडी के तौर पे दिखाया जाने वाला है और एंड ऑफ द मूवी कोई सस्पेंस होगा, कोई स्टोरी होगा और साथ ही में एक मैसेज भी होगा, और नो डाउट वो सिर्फ और सिर्फ एनिमल के ऊपर में होगा। Correct me if I am wrong. Comedy का तड़का हाँ जबरदस्त है। वहीं varun dhawan की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो वो पहले से बहुत ज्यादा बेटर दिख रहे हैं। कृति सैनन का हेयर स्टाइल पता नहीं क्या हो गया है। कृति सैनन के लुक के बारे में मेकर ने सोचा होगा कि इनका जो लुक है वो काफी ज्यादा रिपीटेटिव हो चुका है, तो अभी इसमें जो थोड़ा चेंजेस लाया जाए उनके बाल को। सो ओवरऑल जो ट्रेलर है वो लुक एंड फील तो बहुत अच्छा दे रहा है। वहीं vfx का अगर काम देखा जाए तो काफी डिसेंट लग रहा है। अब मूवी में पता नहीं क्या होने वाला है, लेकिन ट्रेलर में जब इतना डिसेंट दिख रहा है तो मूवी में अलग हो सकता है। लेकिन आदि पुरुष ने जो है माइंडसेट ही चेंज कर दिया है कि अभी ट्रेलर में ऐसा दिख रहा है, मूवी में कुछ और दिखेगा।
नो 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 उसको बैकलैश करना बंद करते हैं, बात करते हैं bhediya के बारे में। तो भाई bhediya ओवरऑल देखा जाए तो फुल्ली एंटरटेनिंग ट्रेलर लगा मुझे, और इस मूवी को देखने के लिए भाई बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ कि जैसे ये रिलीज होगी फर्स्ट डे फर्स्ट शो के साथ में लेकर के आऊंगा इस फिल्म का रिव्यू। आप बताओ आपको ये ट्रेलर कैसा लगा और आप क्या किसी भी बातों से एग्री कर पा रहे हो या नहीं। वैसे भी ज्यादातर लोग मेरी बातों से एग्री नहीं करते हैं boss. So that was my honest reaction for this movie. What's your take, please do comment. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।